दोस्तो हमारे आज पास ऐसी बहुत सी चीजे होती हैं जिने हम अपनी नॉर्मल आखों से देखने हैं जैसे क्या आपको पता है इंजेक्शन लगवाने या फिर मच्छर के काटने के बाद उस काटी हुई जगह का सर्फिस किस तरह से नजर आता है और क्या आप जानते हैं कि चीट या माइक्रोस्कोप में देखने पर किसी राक्षस से कम नहीं लगती हैं क्या आपको पता है कि so called famous दही वाले बैक्टीरिया मतलब lactobacillus bacteria आखिर में कैसा दिखता है और तो और क्या आप सोच सकते हैं कि human sperm माइक्रोस्कोप में देखने पर किस तरह से नजर आता होग तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम ऐसी चीजों को माइक्रोस्कोप की मदद से देखेंगे जिससे वाकई आपके होश ओड़ जाएंगे So, नमबर फिफ्टीन गाडन की घास को आप रोज पैरों से दबाकर निकल जाते हैं लेकिन इस घास को माइक्रोस्कोप में देखने के बाद आपको इनसे दोस्ती करने का मन करेगा। क्योंकि माइक्रोस्कोप में घास कुछ इस तरह से स्माइल करती हुए नजर आती है। माइक्रोस्कोप का ये नजारा वाकई बहुत साटिस्फाइंग लग रहा है। ये घास ऐसी लग रही है जैसे आपको वेलकम करने के लिए ही गाडन में खड़ी हो। अगर आप इन्हें अपनी नॉर्माल आखो से देख पाते तो शायद हर रोज इनकी ये खूपसूरत इस्माइल देख कर आपका मूड अपने आप ही अच्छा हो जाता। इनसान की जीब देखने में काफी स्मूद नजर आती है और यही जीब आपको खाने का टेस्ट भी बताती है। इंजक्शन की सुई कितनी भी छूटी क्यों ना हो। फिर भी उसे लगवाने से सभी को डर लगता है। आपको कुछ इस तरह का बड़ा होल दिखाई देगा, जो वाकई आपको डरा देगा। क्या आप जानते हैं कि आपकी फेस की स्किन के ऊपर भी इसकिन माइट्स होते हैं। जी हाँ, ये माइट्स नॉर्मल आखुसे नहीं देखे जा सकते हैं। लेकिन माइक्रोस्कोप में आप इन माइट्स को आहराम से देख सकते हैं। जैसे कि आप पिक्चर में देख सकते हैं कि इन माइट्स की शेप लंब भी होती ए और आगे की तरफ इनके पैर जैसे कुछ निकला हुआ होता है। Human skin पर mites का होना normal सी बात है, इनसे कोई नुकसान नहीं होता है, बस कभी-कभी immune system के imbalance होने से normal skin problems जैसे acne, redness वगरा हो जाती है। इन mites को medical भाशे में demodex कहते हैं, जिनका काम होता है dead skin cells को remove करना। 11. मच्छर दिखने में जितने छोटे होते हैं, असल में उतने ही ज़्यादा खतरनाक होते हैं। प्रजातियां खोजी जा चुकी हैं, इनकी पहचान आप microscope से आराम से कर सकते हैं। 10. अंडे का छिलका, यानि एक शिल देखने में बहुत smooth और simple नज़र आता है, और white color होने के वज़े से ये बिलकुल भी अजीब नहीं लगता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि माइक्रोस्कोप में अंडे का छिलका देखने पर बहुत complex और अजीब नज़र आता है। अंडे का छिलका माइक्रोस्कोप में देखने पर कुछ इस तरह भूल भूलिया की जैसे नज़र आता है। वैसे अगर गौर करेंगे तो एक कुछ-कुछ टॉम एंज़री में दिखाये जैने वाले चीज की तरह लगेगा है ना। दोस्तो चीटियां अंटाक्टिका को छोड़ कर दुनिया के हर कोने में मौजूद है। क्या आप जानते हैं कि ये चीटियां दिखने में जितनी चोटी और मासूम लगती हैं। माइक्रोस्कोप में देखने पर ये उतनी जदा खतरनाक लगती हैं। जैसा कि आप इस माइक्रोस्कोप की तस्वीर में देख सकते हैं। चीटि का फेस कितना अजीब और डरावना लग रहा है। चीटियों के आँके छोटे काले मोती की तरह लग रही है। इस चीटियों के अलग अलग लगभग 1200 प्रजातिया होती हैं, जिनके बीच का फरक माइक्रोस्कोप में देखने पर साफ दिखाई देता है। जैसा कि आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं। नमबर 8 इनसानों के आँके हिुमन बॉडी का वाकई भहुत खूपसूरत पाठ होती हैं। लेकिन कि आप जानते हैं कि माइक्रोस्कोप में इनसान की आँक कैसी दिखती होगी। जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं कि इंसान की आँग का structure सच में बहुत complicated होता है। अगर आपके नजर अचानक से इस microscopic photo पर पढ़ती है तो ये आपको किसी डोनट की तरह लगेगी। लेकिन जब आप इसे god से देखेंगे तो ये universe में एक black hole की तरह लग रही है। क्योंकि दोस्तो human eye की पुतली असल में एक खोकला हिससा ही होती है। ये पुतली अंदर की तरफ धसी हुए नजर आ रही है। इस पुतली का function होता है light को हमारी आँग के अंदर allow करना और retina पर focus करना। अपनी खुद की skin को microscope में देखना वाकई एक new experience होगा। human skin के अंदर अलग-अलग layers होती है। और क्या आप जानते हैं कि आप microscope की मदद से human skin की सबसे उपरी layer जिसे epidermis कहते हैं। clearly देख सकते हैं। आप जान पाएंगे कि ऊपर से देखने में skin जितनी smooth दिखती है असल में वैसी होती नहीं है। skin पर अलग-अलग तरह के pattern से बने वे होते हैं। जब आप skin को और zoom करके देखेंगे तो आपको अपने skin से निकलने वाला पसीन भी दिखने लगेगा। ये तो third class के बाद से सबको पता है कि दही में lactobacillus नाम का bacteria होता है। लेकिन उस bacteria को हम मेंसे अधितर लोगों ने नहीं देखा होता। lactobacillus bacteria को आप सिर्फ microscope की मदद से ही देख सकते हैं। दही के अंदर कुछ इस तरह के moving bacteria होता है। अलग-अलग resolution के microscope में आपको इस bacteria की अलग-अलग images दिखती हैं। जिससे आप bacteria को अलग-अलग resolution में देख सकते हैं। वैसे अगर आपको ये bacteria नॉर्मली दिखाई दे देता, तो शायद आप दही इतने मज़े से खा नहीं पाते हैं। आँखों की पलके आँखों के उपर होने का एक important purpose होता है। eyelashes आँखों के अंदर गंदेगी, मिटी और छोटे उढ़ने वाले कीड़ों को जाने से रोकती है। अगर आप eyelashes को microscope में रखकर देखेंगे, तो आपको पता चलेगा कि eyelash की growth दोनों तरफ हो सकती है। जिसकी वज़ाद से लोगों को surgery स्थक करवाने पड़ जाती हैं। वैसे ऐसा बहुत rarely होता है। eyelashes के उपर एक mites नाम का parasite भी मौझूद होता है, जिसे केवल microscope के high resolution में ही देखा जा सकता है। जिसे आप वीडियो में देख सकते हैं। दोस्तो, CFL bulb आने से पहले ये पुराने orange light वाले bulb आते थे। हाप को इन bulb का structure तो अच्छे से यादी होगा। क्या आप जानते हैं कि microscope में इस ordinary से bulb को देखने पर किसी high-tech city की building को देखने जैसे feeling आती है। माइक्रोस्कोप में देखने पर इस bulb का glass किसी building की outer boundary और अंदर का structure दो building की तरह लग रहा है। जिसमें उपर लगे spring मानो एक escalator हो जो दोनों building को जोडने के लिए बनी हुई है। ये microscopic view वाकई बहुत खूपसूरत है। वैसे आप इसे imagination के लिए दूसरे planet का एक घर भी मान सकते हैं। अपने जिन pets को आप दिन भर प्यार करते रहते हैं और चूमते रहते हैं। क्या आपको पता है उन्ही pets के बालों को microscope में देखने पर क्या नज़र आता है। जिससे बाल खिसते हैं और pets को खुजली होने लगती है। इसलिए आपको अपने dogs को regularly नहलाना चाहिए। After all ये mites गंदेगी की वज़े सही होते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि lipstick का microscopic view थोड़ा डरावना होता है। दोस्तों जब आप lipstick को microscope में देखेंगे तो आपको कुछ इस तरका दृष्चे दिखाए देगा। ये देखने में किसी चुडैल के घर की दीवार लग रही है। जहां पर खून ही खून है। आप गौर करें तो आपको पता चलेगा कि lipstick का material असल में इतना smooth नहीं होता है। जितना वो stick में नजर आता है। क्या आपने human sperm की microscopic picture देखिए। इस picture में ये जो कुछ आपको छोटी-छोटी मचलिओं की तरह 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 देख रहे हैं ये ही असल में male sperm होते हैं जिनके अंदर दूसरी life की शमता होती है। ये sperm इसी तरह से चलते रहते हैं। Males के अंदर ऐसे अंगिनत स्पम होते हैं जो लगातार ऐसे ही move करते रहते हैं और नई जिन्दगी बनाने की कोशिश करते रहते हैं। जी हाँ, Three Idiots Movie की तरह ही दोस्तों। तो दोस्तों ये थे कुछ amazing facts। अब अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी और आप आगे भी ऐसी amazing वीडियोस देखना चाते हैं। तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe और all notification bell को on कर दो। ताकि हमारी future वीडियो की notification सबसे पहले आपके पास आए। So till then, keep learning, keep growing!